जिसको Canada जाना है, जिनके रिलेटिव्स Canada बैठे हैं, वो Canada ही जाना चाहते हैं। आज भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आए थे एनरोलमेंट के लिए, वो कहते it doesn't matter कि ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर हो गई है, हमें Canada जाना है, जो पर्टिकुलर कोर्स की चॉइस है वो ही करना है और बीस हज़ार डॉलर से हमें फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो बच्चों को फ़र्क पड़ रहा है उनके लिए अभी वन वीक टेन डेज़ का Time है हमारे पास, वो इमीडिएट बच्चे तो चार पाँच दिन ही है क्योंकि बीच में Offer Letter भी आनी है और इनको जीआईसी की पेमेंट भी करनी है और थर्टी फर्स्ट लास्ट डेट है फ़ाइल लगाने की ओल्ड जीआईसी के साथ, तो वो बच्चे लगा सकते हैं। लेकिन फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से जो है ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर जीआईसी के साथ ही फ़ाइल सबमिट होंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स आप, अगर आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है जीआईसी डबल होने से, क्योंकि पैसा तो वो आप ही के अकाउंट में है। हाँ, पेरेंट्स जो हैं इसमें इजी क्या था कि इनको कोई आ, वो सोर्स नहीं चाहिए पैसा कहाँ से आया है, कहीं से भी इन्होंने twenty thousand ten thousand dollar जो भी जीआईसी का लेके करा देना है एंड फीस करा देनी। Canada का सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट क्या है कि ओल्ड फंडिंग वाला चक्कर नहीं है, बड़ा स्ट्रीमलाइन प्रोसेस है कि आपको सिक्स बैंड ओवरऑल आइल्ट्स के लिए, चाहे एक मॉड्यूल में कोई भी है या दो में कोई भी है, वो फिर Colleges पे डिपेंड करता है कि उनकी रिक्वायरमेंट क्या है। जो एम्बेसी के लिए six band overall SDS profile के लिए और आपकी जो वन ईयर फीस पे होनी चाहिए और जीआईसी अकाउंट में जीआईसी होना चाहिए, that's all. तो इसीलिए ज़्यादा स्टूडेंट जो है हमेशा Canada को प्रेफर करते हैं कि बहुत सिंप्लीफाइड प्रोसेस है और कोई उन्होंने मार्क्स का भी ये नहीं रखा कि एटी परसेंट है, सेवेंटी परसेंट है या मेडिकल है या नॉन मेडिकल है, जो भी हो बच्चे कॉलेज ने एक्सेप्ट करना है। अगर कॉलेज 55 में करता है या 60 परसेंट में करता है, it depends on all college. अगर कॉलेज ने एक्सेप्ट कर लिया फिर स्टूडेंट के आ, मतलब वीज़ा में कोई इशू नहीं। और आपको पता ही है वीज़ा सक्सेस रेट इनका 95-98 परसेंट तक गया है, तो बहुत अच्छा सक्सेस रेट हुआ है। तो जो स्टूडेंट Canada जाने के चाहवान हैं उनको, जो मेरी बात हुई है स्टूडेंट से, उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को इस चीज़ का मैटर करे कि छः साढ़े छः लाख रुपया उनका बजट अब बढ़ जाएगा, जो कि किसी और को नहीं देना है तो उन्हीं के अकाउंट में, वो जीआईसी अकाउंट मीन्स उनके बैंक अकाउंट में है, वो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर इनको अभी ये क्लैरिटी नहीं आई है कि हर महीने कितना मिलेगा। जैसे नाइन हंड्रेड समथिंग इनको पर मंथ मिलता था और ये आने वाले टेन मंथ्स तक इनको मिलता था। तो अब ये आ, कितने Time में आ, वो देंगे, ये इस पे क्लैरिटी नहीं आई है अभी।
काम करने की अपॉर्चुनिटी में कभी भी कमी नहीं आएगी अगर उनके पास स्किल हो। ये शायद हमारे हर वीडियो में इनको बताते हैं कि आप जाने से पहले दो तीन चार महीने के कुछ कोर्सेज करके जाएं। अब देखो गर्ल्स हैं, कुछ गर्ल्स यहाँ से मैंने देखा ब्यूटिशियन का कोर्स करके जाती हैं, नील आर्ट का कोर्स करके जाती हैं कि उनके स्किल्स हैं अपने, और धीरे धीरे वो स्टूडेंट्स में फेमस हो जाती हैं कि उन्होंने जो भी करना है, मतलब जो भी स्टूडेंट्स ने जो कराना है, क्योंकि ये आजकल के हर बच्चे की एक रिक्वायरमेंट है कुछ भी फैशन से रिलेटेड। ऐसे ही जो लड़के हैं, कोई वेब डिज़ाइनिंग का करके जा रहा है या आईटी से रिलेटेड कुछ करके जा रहा है, जिससे कि क्योंकि आजकल हर किसी को अपनी वेबसाइट चाहिए, यहाँ वेब डिज़ाइनिंग से रिलेटेड बहुत सारा काम बच्चों को मिल जाता है जिनका इंटरेस्ट हो। ऐसे गेम डेवलपमेंट से रिलेटेड छोटे छोटे कोर्सेज कर लेते हैं। अगर स्किल्स हैं स्टूडेंट्स में तो उनको जॉब की कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर हम कहेंगे हमारी बिना स्कूल के, बिना स्किल्स के कोई लेबर की तरह उठा ले, वो कई बारी प्रॉब्लम हो सकती है। Your communication skill should be good, your computer skill should be good, क्योंकि कंप्यूटर तो देखो इतना तरक्की कर गया कि आपको आज साइबर सिक्योरिटी के कोर्स इसीलिए हैं कि आप पे साइबर अटैक हो रहे हैं, तो उनसे बचाने के लिए आपके पास साइबर गार्ड रखे जा रहे हैं। मीन्स ऐसी प्रोग्रामिंग की जाती है कि साइबर अटैक ना हो। तो आप ये सोचिए कि कंप्यूटर के जो अच्छे कोर्सेज़ हैं अगर आप करते हैं, वहाँ असाइनमेंट्स हैं वो सारी कंप्यूटर के थ्रू, मतलब जो भी पढ़ाई है आपकी वो सारी कंप्यूटर के थ्रू ही होनी है, तो कंप्यूटर के अच्छे कोर्सेज़ होने चाहिए। और आपका जो इंग्लिश जो है अपने कम्युनिकेशन स्किल है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स, आप किसी से बातचीत कर सकें, आप इंटरव्यू अच्छे से दे सकें, अगर आप ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो ये गारंटी के साथ मैं कह सकती हूँ कि जॉब की आपको कभी कमी नहीं आएगी। हाँ ये है कि जाते ही एकदम नहीं मिलती, थोड़ा स्ट्रगल आपको करना पड़ता है, महीने दो महीने तीन महीने, उसके बाद jobs, there are lot of chances of the job. अब मेरा नेफ्यू यहाँ इंडिया में था, Canada रह के आया था, वो किसी University के लिए काम कर रहा था, करते करते उसको Canada कॉलेज से, किसी अच्छे कॉलेज से उसको जॉब Offer I. Now he is working for Canadian college. तो आपको जॉब ऑफर्स मिलती हैं, आप में स्किल्स क्या हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखो, पढ़ाई अच्छे से करो, कुछ छोटे मोटे कोर्सेज करो, स्किल्स डेवलप करो, hundred one percent you will get job. Thank you.